अजगल करांगे सिख कौम दे ओहो महान योदे दी जीने 90 साल दी उमर्च अंगरेज जानू पाजडा पातियां सी जी दी फॉज कोल सिर्फ तलवारान ने जे तीर कमानी सी गे ते समने सी गे तोपा अले अंगरेज अंगरेज जाद महाराजा रंजीत सेंग दी मौत तो बाद पंजाब ते खाल साराज नू दबना चौंदे सी तां तोपा दे मुँ बंद करते सी आवदियां पूरियां नाल एहे सिक्खियो देने तोप दा गोडा लगन तो बाद भी जड़ा लड़दा रहा अकाल तक्त सहेव दे उस टेम दे जथेदार बुड़ा दल दे मुखी जथेदार बाबा हनुमान सेंग जी तुसी बड़ेवार सुनया होना के अंगरेज जान दे खिलाफ पार्त च सबतो पहला राणी लक्षिमी बाई ते मंगल पांडे होनी लड़े पर बाबा हनुमान सेंग जी ओ इनसान सी गे जड़े सबतो पहला पार्त च अंगरेज जान दे खिलाफ लड़े सी परेतहास च एहे नहीं पड़ाया जान दा आज जुत्वाननु दसांगे ओ सम्हान सिख योदे दी ओ गाथा पहला आपनों समझना पहला बाबा हनुमान सेंग जी कौन सी गे की इनना दा स्थान सी गा जड़ा बुड़ा दाल सी उनना दा की स्थान सी अकाल तक सहेव दा की रुतबा सी गा रंजीत सेंग दे राश्य रंजीत सेंग दा जो तो राज आया नी सी उद्धू पहला मिसला सिगियां मिसला सारियां जो तों महराया रंजीत सिंग दा राज आया ता आगियां महराया रंजीत सिंग दे अधीन महराया रंजीत सिंग बन गया सब तों पावरफुल इंसान पंजाब दा महराजा पर्थवनु पता एक फौज सिगी जडी महराया रंजीत सिंग दे अधीन जड़े अवदियां फौजानू लेके महराजा रंजीत सिंग दियां हर जंगांच सब तो मूरे होके लड़ते सी गुरू दे सिक एहे अकाली महराजा रंजीत सिंग ली लड़तेता सी पर महराजा रंजीत सिंग दी फौज दे अंडरनी आउंदे सी महराजा रंजीत सिंग ने इनना वास ते एक स्पेशल रेजमेंट बनाई हुई सी, उधा नाम सी अकाल रेजमेंट नाता है महराजा रंजीत सिंग दी फौज वाली वर्थी पौँदे सी जदों महराजा रंजीत सिंग ने यौरप तो लिया के अफसर अवधी फौज परती करे के ट्रेनिंग दो अडवांस पंजाब दी खाल से दी फौज नू तां अकाल राजमेट दे सारे नहेंग सिखाने मना करता सी केंदे असीनी लेडी अडवांस ट्राइनिंग क्योंके अंग्रेज जदों ओ लेफ्ट राइट कराऊंदे हुंदे सी एदा मुखाली बड़ाउन लागिया ना दा केंदे आज नानिया लेका मसाड़े तो नहीं हुंदे जदों जंगच पर्थू पाना होया ओदों बलाली सानों करते भी है यहीं सी जंगच जदों जान दे सी ना पता ही नी कि में वाब रोड़े वांग जान दे सी ते अफगानिया दे गलाला के परा मार दे सी गे एडार रोतबा सीगा रंजीत सिंग दे राजच ये अकाली नहीं गान दा बुड़ा दल दा अकाल टक्त सहीब दे जदे अकाल रेजमेंट दा इनना दे जथेदार महराजा रंजीत सिंग दे टैम ते सीगे अकाली फूला सिंग जड़े के नशेरे दी जंग च शहीदी प्रापत कर जान देने उस तो बाद अकाल तक्त सहिब दा जथेदार ते बुड़ा दलदा मुखी बनाया जान दाए जथेदार बाबा हनुमान सिंग जी नू जथेदार बाबा हनुमान सिंग जी बहुत तकड़े योदे सी गे उन महराजा रंजीत सिंग दे राज बेले अंग्रेज ए सब चीजा नोटिस कर रहे सी के यार कौन है है लोग जिना दे अगे महराजा भी चोग जानता है के सारा पंजाब महराजे दे अगे चोग जानता है पर महराजा रंजीत सिंग इना अगे चोग जानता है ता अंग्रेज जानों सब्तों जादा खत्रा महसूस हुन्दा सी अकाल रेजमेंट तों ए नहिंग सिखां तों अधे एक चीज होर समझनी पेनिया महराजा रंजीत सिंग दे एक पासे दुश्मन सी गे अफगानिस्तान अले अफगानी हामला बर दूज्ये पासे दुश्मन सी गे अंग्रेज सत लोज तों पार सी गा अंग्रेज जा धा राज दे ओदर ले पासे अफगानिया धा राज महराजार रजीत सिंग एक डा विजनरी बन्दा सी यड़ी तकडी सोच वाड़ा बन्दा सी ओ कैंधा भीजय में दोने पास से दुशमनियां पालीयां ताक्ता भी पास्यों यंगे। ताक्तवी डवर्ट होगी हो सकता उनना तकडा होगे भीना लड़ सका मैं। अंग्रेजजा नाल उन्हीं संदी कर लाएंदा है। पर ए गल ते जडी अकाल रेजमेंट सी जड़े बुड़ा दल दे नहेंग सिंग सीगे अकाल तक साइव दे जथेदार सीगे ओ ए चीज तों खुश नहीं सीगे ओ कहन दे जी कोई चक्कर नहीं आप लडांगे आप आंग्रेज्जानु भी मारांगे आप आफगानियानु भ उस टेम ते महराजा रंजीत सिंग नूँ एक खबर मिली सी के अकाल रेजमेंट मैटकाफ ते एक गोरे ते हमला करूगी उही गल होई नहेंग सिंगा ने मैटकाफ ते हमला कर देता सी पर बहुत यादा स्क्योर्टी होन करके ओ काम्याब नहीं हो पाए एच्थों ही अंगरे नहेंग सिंगा नू नफरत करन लग पे ते नहेंग सिंगा खिलाफ फिर एक अलग ही नरेटिव एक सोच उनना ने बना के किताब बांच लिखी एथों इमेज खराब करनी स्टार्ट कर देती नहेंग सिखां दी अंगरेज जाने महरायरंजी सिंग दी मौत वाद पर पंजाब दियां बहुत रियासतां दे राजे वी अंगरेज जाना मिले सिगे ओवी तुआ नू अगे जाके दसांगे सब तों जड़ी पहली जंग लड़ी जान दिया सिखां ते अंगरेज जान दी ओ होई सी की मुद की ता अंगरेज जान ने फिर उस टेम ते सिखां खिलाफ जंग शुरू कर दिती महराणी जिंद कौर ने उस टेम ते दो चथियां लिखियां सी एक चिठी लिखी सी सरदार शाम सिंग अटारी वाला नो दूझी चिठी लिखी सी अकाल तक्त दे जथेदार साहिब बाबा हनुमान सिंग जी नो तीन दे सब सीगे जड़े अंग्रेज जाना मिले होए सी जड़े पहले प्लैनिंग करीब एठे सी के किमें एहे जंग सिखानू हराउनियां किमें अंग्रेज जानू जताउनाएं उत्थे फिर जंग जदों लग दिया मुद्गीच तां सेख बहुत बड़ा ठुकी कर देने अंग्रेज जान दी शाम सिंग अटारी वाला बहुत बहादरी ना लड़े ने जदों खबर मिल दिया अंग्रेज जानू के जथेदार बाबा हनुमान सिंग जी अपनी काल रेजमेंट नाल आ रे ने तां अंग्रेज फिर एक एंदे सुने गए सी के जानना बचा के पजल और राक्ष सारे ने और राक्ष सेंदे सी ओंदे सी यह आक्ष्छ सा मँंग लडवे सेंदें आ ड़ी där ने बहुत बली मुवी देखिया दी सिख फौज ने बहुत बुरे तरीके नाड़ मारया जथेदार बाबा हनुमान सेंग जी ओमर उस टेम ते 90 साल सी 90 साल दी ओमर ऐसे शस्तर चलाओ दे सी न के पच्ची चबी ती साल दे नौजवान भी ना थर थर कंबन लग जांदे सी ना दे सामने बाबा हनुमान सेंग जी ने फिर अंग्रेज जांदा एक अफसर सी टुंडे लाट उनू जंग दे मैदान चो पजाया अंग्रेज पजाये क्योंके पट्याला नहिंगां सिंगां दा गड़ हुंदा सी गुर्दवारा दुखनवार ने जो उस टाइम ते गुर्दवारा साब नू केंदे सी नहिंगांदा टूबा क्योंके उजगा फिर सेफ लगी उथे आके फिर बाबा हनुमान सिंग जी ते उनना दे दो हजार सिक्ख योदे फिर विश्राम कर देने उथ फिर अपने ही लोक गड़ारी कर देने इतिहासकार लेख देने के उस टाइम पट्यालेदार राजा करम सिंग जो के अंगरेज जानाल यारी रखदा सी ते अंगरेज जान तो डर्दा भी सी उनने फिर अंगरेज जान दे डर्तों नहिंगां सिंगांनों केरा पालिया और क गेरावी कैसे टायम ते पाया के नहेंग सेंग जंग च आहन तो बाद अपना लंगर परशाधा त्यार कर रहे लंगर परशाधा त्यार दियां दे उपते तोपां बीडिके हमले कर늘ेटे गए पंदराअ सो सिख उठे शहीद हो इसी पट्याले दी तरती ते इना कोल की सी? इना कोल सी गे पुरातन शस्तर तलवारा नेज्जे तीर कमान समणे की सी? समणे सी गे तोपाँ बड़ियां बड़ियां बंदुखाँ तब पंदरां सो सिख नहिंग सेंग उते शहीद कर देते जान देने तब बापा हनुमान सेंग जी 90 साल दी उमर ताओ हो फुर्ती नाल जान देने पूरी लेके वो तोप दा मुँ बंद कर देने तो गाला देने वो तोप चियां दे तो फिर पंच सो नहिंगा दे जथे नाल निकल जान देने पापा हनुमान सेंग जी उदर जड़ी मुदकी दी जांग अलमोस्ट जित चुके सी सिख उथे फिर एह गुलाब सेंग डोगरा ते तेज सेंग डोगरा गदारी कर देने चल दी जंग चों एह पज जन देने मैदान छटके कमांडर सी के सोचो है सिखानी फौज दे और सिखानी फौज दे कमांडर ही पज गए ता जड़ी सिख फौज सी उनना दा मनोबल जमा डाउन हो गया ओ जंग इनना करके फिर हारनी पई सिखानू जड़े सिख राज दा पतन होया उधे सब तो बड़े जम्मेवार सी गे लोग इदरों बाबा हनुमान सेंग जी अपने पांसो सिखान दे जथे नाल उथों जान देने कडाम पिंड वालनू गोलियां लगियां सी उथे बाबा हनुमान सेंग जी दे पर आया नहीं है का उते हिम्मत हार के बैठ के सी गे लड़े गए लड़े लड़े फिर उथों कडाम पिंड आके जथे दार बाबा हनुमान सेंग जी तोप दे गोले दा शिकार हो जान देने सोच के देखोए थे एक किसे दे गोली भी बज़े न ओ बंदा फिर उद्वाल हिम्मत नी करता लड़न दी तोप दे गोले दे शिकार होए उस तो बाद भी इतिहासकार लिख देने के जंग लड़ी गए कडाम पेंड तों फिर राजपुरा बनूड होंदे होए पेंड हैगा महाली कोल सोहाना जिनों होन सोहाना साब कहने आपां सोहाने पेंड आके फिर जथेदार बाबा हनुमान सेंग जी शहीद दी प्राप्त करतेने 500 सिक भी शहीद हो जान देने सोहाना साहिब होना दी याद च बहुत सोना गुर्दवारा साहिब बढया होया है बहुत संगता दूरो दूरो उत्थे अशीरबाद लैनों दियाना है ता एसी जथेदार बाबा हनुमान सेंग जी दा इतिहास जे वीडियो तो अनों बदिया लगी था इनों अग्गे भी पेश सकते हूं सेक इतिहास नल जुड़ियां एदन यहोर वीडियो बेखन लई पंजाब से यादे फेस्बुक पेश ते यूट्यूब चैनल नों लाइक ते सब्सक्राइब जरूर कर सकते हूं केड़े वाई गुरू जी का खालसा वाई गुरू जी की फते हूं